धाबी के क्राउन प्रिंस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की मुलाकात। भारत UAE के संबंधों को और प्रगाढ़ बनाने समेत।
बाराकाह परमाणु संयंत्र के संचालन और देखरेख के संबंध में अमीरात न्यूक्लियर एनर्जी कंपनी और Nuclear Power Corporation of India Limited के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर शामिल हैं।
एक एमओयू साइन किया है बरखा न्यूक्लियर पावर प्लांट का ऑपरेशन और मेंटेनेंस का। ये अरेबियन पेनिनसुला में ये पहला न्यूक्लियर पावर स्टेशन है और इंडिया इसमें है, तार तार है, आगे आगे है।
देखिए ऐसा है, problem with with this this is that you know कहीं ना कहीं ये जो भारत की एक हार्डन स्टैंड है कि भाई जो हमको करना है अपने आप करेंगे, ये ना सकी चाइना को इम्पैक्ट कर रहा है, ये ऑल्सो गहरे राज्य को भी इम्पैक्ट कर रहा है।
अब बातें पता है मिडल ईस्ट में क्या हो रही हैं, आप शॉक हो जाएंगे। अब बातें ये होंगी कि अमेरिका का मुतबादल इंडिया है मिडल ईस्ट के अंदर, इट्स नॉट चाइना जिसके ऊपर अमेरिकन की आंखें कान खड़े होंगे, इट्स नॉट रशिया जिसके ऊपर अमेरिकन की और वेस्ट की आंखें कान खड़े होंगे।
यस, इसमें कोई शक नहीं है कि चाइना की जो इकोनॉमी है वो काफ़ी डाउन है।
UAE ने चाइना की जगह इंडिया को यहाँ पर चूज करके दुनिया को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज सेंड किया है। नाउ
है कि भारत ग्रीन लाइट दे रहा है, क्योंकि भारत किस लिए ग्रीन लाइट दे रहा है? भारत ग्रीन लाइट दे रहा है अपने अपने डेवलपमेंट के लिए। और भारत ने बड़ा क्लियरली बोला है चाइनीज इन्वेस्टमेंट को कि देखिए आप आ सकते हैं यहाँ पर, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप आएंगे हमारे टर्म्स पे।
ये लेकिन आपको पता है कि सऊदी अरब और मिडल इंडिया जो है वो मिलिट्री टर्म्स में भी बड़े करीब आ रहे हैं। मे बी पाकिस्तान बड़ा परेशान होगा।
से देखिए इंडिया का स्टैचर दुनिया में बहुत ज़्यादा बढ़ता है कि जब अरब वर्ल्ड में पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट बना तो उसकी ऑपरेशनल एक्टिविटी और मेंटेनेंस के लिए UAE चाइना के पास नहीं गया, ऑस्ट्रेलिया के पास नहीं गया, जापान के पास नहीं गया, ये सीधा गए हैं इंडिया के पास।
एक तो पाकिस्तान को हमेशा हमेशा के लिए सोच लेना चाहिए कि वो जो पाकिस्तान की अरब वर्ल्ड में अहमियत थी वो ख़त्म हो गई है। हम पहले उस देखे जाते थे ब्रैकेट में इंडिया।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। पहली बार भारत और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने सोमवार को सिविल न्यूक्लियर एनर्जी एग्रीमेंट पर साइन किया है। UAE ने चाइना की जगह भारत को चूज करके दुनिया को चौंका दिया है, जिसे देख चीन और पाकिस्तान मातम मना रहे हैं। भारतीय company Nuclear Power Corporation of India Limited NPCIL और Emirates nuclear energy company ENEC के नेतृत्व वाली बराक न्यूक्लियर पावर प्लांट के ऑपरेशनल और उसके मेंटेनेंस के लिए भारत के साथ UAE ने समझौता किया है। इस समझौते के तहत भारत UAE की मदद करेगा कि इस न्यूक्लियर प्लांट की सेफ्टी और मेंटेनेंस कैसे करनी है, इसको ऑपरेशनल कैसे रखना है, इनकी मेंटेनेंस किस प्रकार से होती है। UAE के क्राउन प्रिंस भारत आए तो सबसे पहले उन्होंने एमओयू साइन किया, जिसमें बराखा न्यूक्लियर प्लांट्स का जो ऑपरेशनल और मेंटेनेंस है उसे भारत और UAE की कंपनी दोनों मिलकर काम करेगी। इससे भारत का रुतबा दुनिया में और बढ़ गया है, क्योंकि जब अरब वर्ल्ड का पहला न्यूक्लियर प्लांट बना तो उसके ऑपरेशनल और मेंटेनेंस के लिए UAE चाइना के पास नहीं गया, ऑस्ट्रेलिया के पास भी नहीं गया, जापान के पास भी नहीं गया, वो सीधे भारत के पास आया और भारत से मदद मांगी कि आप बताइए किस तरीके से इस न्यूक्लियर प्लांट्स को ऑपरेशनल रखना है। और इसके साथ ही UAE ने और भी बड़े समझौते किए हैं।
आप इमेजिन कर सकते हैं कि इंडिया की ताकत का अंदाज़ा ये लगा लें कि छः अरब ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स को एक टेबल पर बिठा लिया। India is so powerful and this is how the Arabs view it कि छह मुल्कों ने ये महसूस किया और छह मुल्कों ने ये समझा कि अब हमें मिल के इससे बात करनी चाहिए। एक वक्त तो ये है कि इंडिया के सऊदी अरब से अच्छे ताल्लुकात हैं जी, हम पचास अरब डॉलर की ट्रेड कर रहे हैं, UAE के साथ पचासी अरब डॉलर की ट्रेड कर रहे हैं, so on and so forth. अभी मेरी जो मैं पढ़ रहा था कि जो मेरी इतलात है कि आज से साल डेढ़ साल पहले इंडिया की जो ट्रेड है with the all the GCC countries, it has crossed around 190 billion dollars, 190 billion dollars. और ये तमाम ओमान, कतर, कुवैत, आपने महसूस किया था? मैं आपको एक चीज़ बार बार पिछले अरसे से कह रहा था, मैं कह रहा था नरेंद्र मोदी अरब ममालिक पे फोकस कर रहा है, नरेंद्र मोदी अरब ममालिक पे फोकस कर रहा है। मैं आपको कह रहा था ये बात को क्योंकि मुझे वो सारे तौर तरीके नज़र आ रहे थे। मिसाल के तौर पे आप देखें कि जो एमिरेट्स न्यूक्लियर एनर्जी कंपनी है और nuclear power corporation of India जो है, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है barakha nuclear power plant का ऑपरेशन और मेंटेनेंस का। आ, ये अरेबियन पेनिनसुला में ये पहला न्यूक्लियर पावर स्टेशन है और इंडिया इसमें है, तार तार है, आगे आगे है। वजह न्यूक्लियर जो चीज़ है ना, न्यूक्लियर बेशक वो सिविलियन पर्पसेस के लिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हो, अमेरिकन नहीं पसंद करते अरब वर्ल्ड में जाए बिकॉज ऑफ इसराइल। रिसेंटली आपने सुना होगा बात चली थी कि जी वो मोहम्मद बिन सलमान कहते हैं कि ठीक है हम हम फ़लस्तीन के साथ या इसराइल के साथ रिकग्निशन की कोई बात करते हैं, लेकिन हमें न्यूक्लियर पावर प्लांट्स दिए जाएं सिविलियन पर्पसेस के लिए। एटलीस्ट हमें इतनी टेक्नोलॉजी, हमारे पास बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर टेक्नोलॉजी हो कि हम अपने पाँव पे खड़ा हो सकें। अगर हमें उसे कल को मिलिट्री में कन्वर्ट करना हो तो हम पाकिस्तान की मदद ले लेंगे। And and the American understand this. देखिए पाकिस्तान की अमेरिका सऊदी अरब के साथ इतनी अच्छी तो सलाम दुआ है कि हम उन्हें हेल्प कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ों में, ठीक है। सो अब इंडियंस ने क्या किया है कि इंडियंस ने ये जो ये एमओयू साइन कर ली है न्यूक्लियर एनर्जी कंपनी के साथ, ठीक है जी। आ, अब देखें इसी तरह आप अबू धाबी की एक नेशनल ऑयल कंपनी है। इंडिया का असल मकसद ही यहाँ इन तमाम, देखिए इंडिया कैश का बायर है ना यार, प्रॉब्लम यह है कैश खरीदता है। अब इंडिया की एक अबू धाबी की कंपनी है नेशनल ऑयल कंपनी और इंडिया की है India strategic petroleum reserve limited. इन्होंने ये एग्रीमेंट साइन किया, क्या वाला, मैं आपको ये बात भी कई दफ़ा कहता रहा हूँ कि इंडिया इंडिया का एक ही प्रॉब्लम है कि मुझे एनर्जी चाहिए, बिकॉज 1.4 बिलियन लोग जो हैं वो एनर्जी के बगैर कैसे सर्वाइव करेंगे। एक तो पाकिस्तान को हमेशा हमेशा के लिए सोच लेना चाहिए कि वो जो पाकिस्तान की अरब वर्ल्ड में अहमियत थी वो ख़त्म हो गई है। हम पहले उस देखे जाते थे ब्रैकेट में इंडिया पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान, वो गेम ख़त्म हो गई है। Now India is being considered as a Middle Eastern power. Now India is projecting itself a power in Middle East. आज से 10 साल पहले ऐसे नहीं था, आज से 15 साल पहले ऐसे नहीं था। आज मिडल ईस्ट देख रहा है दिल्ली, लखनऊ, चेन्नई, मुंबई, पुणे, हैदराबाद जैसे जो बड़े बड़े शहर हैं उनको as an island of stability and वो देख रहे हैं कि वहाँ बिजनेस मॉडल्स के तौर पे देखे जा रहे हैं। आज Middle Eastern and Western world जो है वो इंडिया के एकेडमिक्स से, स्टूडेंट से, जर्नलिस्ट से, बिजनेस कम्युनिटी से उनसे बात कर रही है, उनको देखना चाह रही है। अब ये जो डिस्कशन मिडल ईस्ट के हवाले से India Middle East strategic dialogue हुआ है जीसीसी का, डॉक्टर जयशंकर ने तीन अल्फाज कहे हैं, people, prosperity and progress, because उनको पता है कि मिडल ईस्ट के लोग डेमोक्रेसी और इस तरह की चूरन पसंद नहीं करते। जीसीसी के साथ उन्होंने जब बात की है डॉक्टर जयशंकर ने, तो किस चीज़ की बात की? हिस्ट्री की, कि इंडिया का हिस्ट्री आपके साथ मिलती है, कल्चर की बात की है और शेयर्ड वैल्यूज की बात की है। तीन चीज़ों की बात की है। सो इट मीन्स वो कह रहे हैं कि हमें इस्लामिक लेंस से ना देखें, हमें हिस्ट्री से देखें, हमारा कल्चर एक है, हमारी वैल्यूज एक है। और आगे वो कहते हैं कि आए इकोनॉमी फोकस करें, आए एनर्जी आपके पास है वो हमें दें, आए डिफेंस मजबूत करें, यानी कि हमसे हथियार लेने की कोशिश करें अगर हम आपको दें, आए हम जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है उसकी शाखें अरब वर्ल्ड में खोलें, टेक्नोलॉजी की बात करें, एजुकेशन की बात करें कि आए आपके बच्चे हमारे पास आए और हमारे बच्चे आपके पास आए, पीपल टू पीपल टाइज, यानी कि हमारा एक करोड़ बंदा है उसमें से और बंदे रखें। सो दैट इज वाई वो अपनी सारी की सारी गेम को पीपल प्रॉस्पेरिटी एंड प्रोग्रेस के गेम में रख रहे हैं। I can believe that the Pakistan defence के जो लोग हैं वो इन सारी चीज़ों को देखते हैं तो वो क्या सोच रहे होंगे, या वो क्या उनके दिमाग में चीज़ें आ रही होंगी, या what might be their view, उनका क्या व्यू होगा। ठीक है ना, एक सवाल आता है ना अक्सर दिमाग में कि यार इनका व्यू होगा, क्या कर रहे हैं यार ये, हम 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 क्या कर रहे हैं या हमसे क्या हो रहा है।